हालो गाइज, वेलकम टो अदेनेडा यूट्यूब चैनल, मेरी तरफ से आप लोगों को दिवाली की बहुत सारी शुब कामना है और आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं, चलिए आज के सेशन में देख लेते हैं, क्या है, आज के सेशन में क्वेशन नमबर 3 हम लोग करेंगे 11.5 exercise का, ठीक है, exercise 11.5 का 3 question हम स्टार्ट करेंगे, तो 3 question में देखते हैं क्या है, पिक आउट the solution from the values given in the bracket next to each equation, ये जो हम लोगों को question दिये हुए हैं, इस question को solve करके, यानि इस equation को solve करके हमें ये बताना है, कि ये जो bracket में आप लोगों को answers दिये हुए हैं, इन में से कौन सा answer satisfied है, और कौन सा answer satisfied नहीं है, तो simple method क्या होगा इसके लिए, simple method इसके लिए ये होगा, कि हम यहां से इसे solve करके m की value निकाल लेते हैं, देखिए 5, m is equal to 60 लिखा हुआ है, ठीक है, अब m is equal to क्या लिखेंगे 60, और ये 5 किस के साथ attach है, यहां किस sign के साथ है, multiplication के साथ, तो जब ये दूसरी साथ जाएगा, तो क्या होगा, ये हो जाएगा, division, ठीक है, अब division का मतलब होता है, इसको हमें divide करना है, और divide करके जो answer आ जाएगा, वो हमारा m का answer होगा, तो क्या आएगा, बताइए, 5 बंजा 5, 1 बचा 10 होगया, 5 तूजा 12, यानि m की value कितनी आ गई, m की value आ होगी, 12, तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हमारी जो m की value आई है, तो यहाँ पर यह जो 12 answer है, यह हमारा correct answer हो जाएगा, तो लिखेंगे, m is equal to 12 is a solution for this equation, ठीक है, m is equal to 12 is a solution for this equation, because m is equal to 12, और क्या लिख सकते हैं यहाँ पर 5m, कैसे solve करके दिखाएंगे इसको, 5m is equal to क्या लिख सकते हैं, 5 into 12 is equal to 60 होता है, यानि यह जो 60 था, यह यहाँ पर भी 60 था, हमें answer में 60 मिल गया, है ना, हमें answer में 60 मिल गया ना, तो हम जहाँ से चले, दे, मही पर वापस आगे, तो हमारा यह जो 12 answer है, यह हमारा exact answer है, फिर से एक बार देख लीजिए, सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले हमने m की value निकाल ली, तो m is equal to हमारा आया 12, it means हमें पता चल गया, यह जो 5 digits हमें धे रखी हैं, इस में से हमारा answer कौन सा है, हमारा exact answer है, वो है 12, तो हम क्या लिखेंगे, m is equal to 12 is a solution for this equation, because m is equal to, अगर 12 हम रखते हैं, इस वाली place पर, तो 5 m is equal to क्या होता है, 5 into 12 is equal to 60, हमें यह 60 वापस मिल जाता है, ठीक है, उसी तरीके से हम next question देखिए, n plus 12 is equal to 20 होता है, यह हमें equation में दिया हुआ है, अब हम क्या करेंगे, n is equal to 20, यह देखिए, यह sign plus का है, दूसरी side जाएगा, तो क्या होगा, minus 12 हो जाएगा, तो n is equal to क्या answer निकल कराएगा, जली से बताएगे, क्या answer निकल कराएगा, 20 में से 12 को minus करेंगे, तो 10 में से 2 गया तो 8 और 1 में से 1 गया, तो 1 0 आ जाएगा, तो हमारा n is equal to क्या निकल कराया, 8 निकल कराया, तो हम यहां पर भी क्या लिखेंगे, n is equal to, 8 is a solution for this equation, because, क्योंकि हमने n is equal to, अगर 8 लिया है, और इसको अगर हम इस वाली equation में रखते हैं, इस value को, तो क्या होता है, n plus 12 is equal to, 8 plus 12, तो क्या आ जाएगा हमारा, 20 आ जाएगा, यानि यह जो हमारा answer है, यह हमें यहां मिल जाएगा, तो इसी लिए हमारा n is equal to, 8 is the correct answer, next देखिए, P minus 5 is equal to 5, तो पहले से solve करेंगे, P is equal to 5, अब यह minus का 5 है, जो दूसरी side जाएगा, यह plus का 5 बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 10, तो क्या मिला, P is equal to 10, तो हमारा exact answer क्या है, हमारा exact answer है, 10, अब हम क्या लिखने वाले हैं, हम लिखेंगे, P is equal to 10 is the solution for this equation, क्या है, P is equal to 10 is the solution for this equation, because, because P is equal to 10, ठीक है, P is equal to 10 लिखा, और आगे क्या लिखेंगे, P minus 5 is equal to, 10 को लिखने की यहाँ पर जरूँद नहीं है, is equal to करके हम क्या लिखेंगे, P की जगा पर P की value लिख देंगे, 10 minus 5 is equal to 5, यह देखिए 5 और यहाँ पर भी क्या है, हमें 5 मिला हुआ है, यहाँ पर P मैसे अगर 5 को minus किया था, तो answer P था, उसी तरीके से P की value निकालने पर, उस value को यहाँ add किया, हमने इसकी place पर रख दिया, और हमें same answer मिल गया, it means जो हमारा 10 है, वो exact answer है, ठीक है, आप next देखिए, Q upon 2 is equal to 7, तो क्या लिखेंगे, Q is equal to 7 into 2 Q, क्योंकि यह जो 2 है, यह Q से division में add है, है न, divisions attached है, तो दूसरी side जब जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, यह multiplication में change हो जाएगा, तो Q is equal to क्या जाएगा, 7 to 14, तो हमारा answer क्या है, हमारा answer 14 राइट है, तो लिखेंगे, Q is equal to 14 is the solution for this equation, because, Q is equal to 14, तो Q upon 2 is equal to 14 upon 2 is equal to 7, यह देखिए, 7 यहाँ था, और 7 यहाँ था, same answer मिल गया हमें, है न, तो यह हमारा क्या answer हो गया, 14 answer निकल कर आया, ठीक है, clear हो गया सभी लोगों को, easy easy है, बस मेरे 7-7 आप लोग करते जाएगे, अगर 7-7 आप लोग करेंगे, तो बहुत जल्दी समझ में आएगा, है न, next देखिए, r-4 is equal to 0, ठीक है, तो r is equal to, क्या हो जाएगा, minus का 4 है, दूसरी साइट जाएगा, तो plus का 4 हो जाएगा, it means answer क्या है, 4, तो हम क्या लिखेंगे, r is equal to 4, is the solution for this equation, because, क्यूंकि r is equal to 4, अगर हम लिखते हैं, तो r-4 is equal to 4-4 is equal to, क्या हैगा, 0 आएगा answer, और यहाँ पर भी क्या है, is equal to 0 है, खीक है, अब next देखिए, x plus 4 is equal to 2, तो x is equal to 2-4 is equal to minus 2, तो answer क्या हुआ, यहाँ से हमने answer निकाल लिया, आप लिखेंगे, x is equal to minus 2 is the solution for this equation, because, because x is equal to minus 2, तो x plus 4 is equal to क्या लिखेंगे, यह x की value हम यहाँ पर put कर देंगे, minus 2 plus 4 is equal to 2, और यह 2 और यहाँ पर भी 2 है, तो यह हमारा right answer है, ठीक है, next, अब आता है question number 4, complete the table and by inspection of the table, find the solution to the equation, m plus 10 is equal to 16, सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें एक काम करना है, कि हमें अपने m की value निकाल लेनी है, ठीक है, क्या करना है हमको, हमको m की value find कर लेनी है, तो हम m की value find कर लेते हैं पहले, m is equal to 16 minus 10 is equal to 6, it means, हमें m is equal to क्या मिलने वाला है, हमें m is equal to 6 मिलने वाला है, ठीक है, अब क्यूंकि यहाँ पर सभी को solve कर करके देखना है, तो हम सभी में यह values put कर करके देखेंगे, कैसे देखेंगे, देखिए, यहाँ पर m plus 10 है न, तो यहाँ, जब यहाँ लिखेंगे तो m की value 1 लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे तो m की value 2 लिखेंगे, तो क्या मिलेगा हमें वो answer लिखना है, देखिए, यहाँ पर लिखेंगे m plus 10 is equal to 11, अब m की value 2 लिखेंगे, 2 plus 10 is equal to, क्या हो जाएगा, 12, अब यहाँ 3 plus 10 is equal to, 13, 4 plus 10 is equal to, 14, 5 plus 10 is equal to, 15, 6 plus 10 is equal to, 16, 7 plus 10 is equal to, 17, 8 plus 10 is equal to, 18, 9 plus 10 is equal to, 19, और 10 plus 10 is equal to, 20 हो जाएगा, ठीक है, तो यह तो हमने सारी values निकाल ली, क्यों निकाली, क्योंकि हमें यहाँ पर table दी हुई है, तो उसे fill करना है, आप लोग कैसे लिखेंगे, आप लोग इस form में लिखेंगे, इसको 2 plus 10 is equal to, 12, 3 plus 10 is equal to, 13, आप लोग complete complete लिखेंगे, मेरे को space ना होने की वज़े से मैंने उसे नीचे लिख लिख लिया, आप देखिए, M की value क्या रखने पर हमें 16 मिला है, बताए, M की value 6 रखने पर हमें 16 मिला है न, तो हमारा जो answer है, वो यहाँ पर है, ठीक है, समझ में आया, कि हम लोगोंने क्या किया, हम लोगोंने पहले, M की value निकाल दी, तो M की value हमें, पहले ही पैता चल गए, कि अगर हम M की place पर 6 रखेंगे, तब हमें 16 मिलेगा, न, अगर M की value हम 6 रखेंगे, तब हमें क्या मिलेगा, 16 मिलेगा, तो हमने इन सब को solve कर लिया, और जहां पर हमें 16 मिला कहां मिला हमें same place पर मिला M की value 6 रखने पर अब answer लिखना है अब answer किस तरी के से लिखेंगे एक minute मैं इसे रब आउट कर देती हूँ देखें by क्या लिखेंगे जली से बताईए inspection by inspection we may conclude एक minute दीजिए बस we may conclude क्या conclude निकाला है हम लोगोंने that M is equal to that M is equal to 6 is the solution by inspection by inspection यानि inspection हमने सभी का कर लिया सभी को हमने solve कर कर के देख लिया और सब को solve करने पर 16 answer किसका आया जब हमने 10 में 6 प्लस किया यानि M की value जब हम लोगोंने 6 रखी तब हम लोगों को क्या answer मिला तब हम लोगों को 16 answer मिला तो it means by inspection we may conclude that M is equal to 7 6 is the solution of the above equation ठीक है clear हो गया आप देखिए next भी same है उसको भी same करना है सही क्या करना है यहां से हमको पहले t की value निकाल लेने t is equal to t की value find करेंगे तो यहां पर यह जो t 5 है यह multiplication के साथ attach है दूसरी side जाएगा तो division हो जाएगा तो 5, 7 जा 35 तो t की value क्या आ गई? 7 हमको पहले ही पता चल गई लेकिन क्योंकि table दी हुई है इसलिए हमें इसे solve भी करना होगा तो यहां पर क्या लिखेंगे? t की values यह रखते जाएगे यह सब t की values है तो 5 into t 5 into 3 is equal to 15 5 into 4 20 5 into 5 25 ठीक है? 5 into 6 30 5 into 7 35 5 into 8 40 5 into 9 45 5 into 10 50 और 5 into 11 55 ठीक है? अब कहां पर मिला हमको 35? यहां पर मिला ठीक है? तो यहां पर भी हमें क्या लिखना है? बाए इंस्पेक्शन भी मे अस्पेक्शन बुस्पेक्शन रीक रीक है? में दिनुछल आए 50 रीकי बाए दीकाए रीके? सَّक्ते है? लिक सक्ते है? पर अबव इन क्या? लिक सक्ते है? T is equal to 7 is the T लिखेंगे यहाँ पर मैंने by mistake M लिख दिया है यहाँ पर हमें क्या लिखना है यहाँ पर हमें T लिखना है T is equal to 7 is the right solution for this equation Done? हो गया? समझ में भी आ रहा है ना आप लोगों को साथ-साथ? चलिए आगे चले Next देखिए Complete the table and find the solution for the equation Z upon 3 is equal to 4 इसको हम ऐसे लिख देते हैं Z upon 3 is equal to 4 तो Z की value अगर निकालेंगे तो 4 into 3 is equal to 12 Z is equal to क्या आ गया? Z is equal to 12 आ गया हमने पहले से निकाल लिए अब हमें मालूम है कहां answer आना है? हमारा answer यहां आना है यहां पर क्या दिया हुआ है? यह Z की value दी हुई है ठीक है? अब यहां Z की value को solution कर करके दिया हुआ है ठीक है? अब हमें भी इसी तरीके से solution करना है करना start करें solution देखिए first का क्या निकालेंगे? first वाले में यहां वाले में अगर हम Z की value को 8 रखते हैं तो क्या आता है क्या आता है बताइए इसको हम जब mixed fraction में change करेंगे तो हमारा यह answer आएगा ठीक है अब Z की value क्या रखेंगे यहाँ पर हम 9 रखेंगे और upon 3 करेंगे तो 3 3 जब 9 तो यह हमारा 3 आगया यहाँ पर देखिए Z की value 10 रखेंगे और 3 रखेंगे तो 10 upon 3 होगा लेकिन जब इसको हम mixed fraction में change करेंगे तो क्या आजाएगा हमारा 3 right 1 upon 3 answer आजाएगा अब यहाँ पर अगर हम Z की value 10, 11 रखते हैं तो क्या आएगा answer यहाँ देखिए इसको mixed fraction में कैसे change करते हैं वो देख लीजे divide किया 3 3 जा 9 ठीक है कितना बचा 2 बचा अब एक circle गुमाएंगे इसको नीचे इसको उपर और इसको side में ठीक है तो कैसे लिखेंगे 3 को हम लिखेंगे नीचे और 2 को लिखेंगे उपर और यह जो answer में 3 आया था इसको हम लिखेंगे whole में ठीक है अब चेक कर लेते हैं answer क्या हमारा 11 मिलेगा 11 upon 3 मिलेगा तो देखे 3 into 3 क्या होता है 9 होता है 3 3 is a 9 और 9 में अगर 2 प्लस करते है तो क्या हो जाता है 11 हो जाता है है ना यहां देखिए एक बार अराम से देख लिजे 3 3 जा यानि 3 into 3 किया तो क्या हुआ 9 हुआ और इस 9 में जब 2 को प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा answer 11 upon 3 आ जाएगा तो जब हमें mixed fraction में change करेंगे तो इस तरीके से circle गुमाएंगे ठीक है और जब इने हम improper fraction में change करेंगे तो क्या करेंगे इन दोनों का multiplication करेंगे और जो answer आएगा उसको plus कर देंगे यह multiplication होगा और यह plus होगा ठीक है चलिए आगे यहां लिखेंगे 12 upon 3 यहां पर तो इसके लिए भी change करते हैं चलिए 12 3 3 4 जा यहां पर क्या होगा 13 upon 3 तो इसके लिए क्या answer आएगा 13 को divide करेंगे 3 से 3 3 जा 9 3 4 जा 12 1 बचेगा अब फिर से circle ऐसे ही गुमाएंगे circle ठीक है तो क्या लिखेंगे यहां पर 1 को लिखेंगे उपर 3 को लिखेंगे नीचे और 4 को लिखेंगे side way ठीक है 2 3 3 4 4 next करते है यहां पर क्या लिखेंगे 14 upon 3 अब इसको solve कीजे 14 को divide करेंगे 3 से 3 4 जा 12 3 4 जा 12 कितना बचा 3 ठीक है तो क्या लिखेंगे सबसे नीचे वाले को उपर और side वाले को नीचे और जो आंसर आया हमारा उसको side में तो 3 4s are 12 13 14 15 नहीं यह तो 3 3 जा 9 3 4s are 12 बैटे 2 बचेगा यहां पर यहां पर आएगा हमारा 2 आएगा यहां पर यहां पर 2 आएगा ठीक है आब next रेखिए इसके लिए 15 अपॉन 3 तो इसको कैसे solve करेंगे इसको भी हम division से solve करेंगे 15 को divide किया 3 से 3 5 15 तो यहां पर क्या answer आया हमारा 5 अब 16 अपॉन 3 क्या लिखेंगे इसके लिए 16 अपॉन 3 तो इसको जब हम solve करेंगे 16 को divide करेंगे 3 से 3 5 जा 15 1 बचा तो यह 1 लिखेंगे उपर और यह 3 लिखेंगे नीचे और 5 आएगा side में तो यह हमारे सब mixed fraction में निकल कर आ गया चली से बताईए answer हमारा क्या है z is equal to 12 ठीक है z is equal to 12 तो हम क्या लिखेंगे answer कहां लिखेंगे अब answer के लिए तो space ही नहीं बचा चलीए यहाँ पर space कर लेते हैं यह नीचे का हम erase कर देते हैं ठीक है यह सारा हमारा erase हो गया अब आप लोग बताईए कि answer क्या लिखना चाहिए जोगी से बताईए क्या लिखना चाहिए answer by inspection we may conclude that क्या conclude किया आमने z is equal to 12 is the solution of the above equation ठीक है क्या answer आया z is equal to 12 is the solution for the above equation क्योंकि यहाँ पर z is equal to 12 हमने पहले answer निकाल दिया था तो हमें z is equal to क्या चाहिए था हमें z is equal to 12 ही चाहिए था और z is equal to 12 कहा निकल करा रहा है बताईए z is equal to 12 कहा निकल करा रहा है z is equal to 12 यहाँ पर यानि z की value अगर हम 12 लिखते हैं यहाँ देखिए ठीक है चलिए अब आगे चले next ये भी same है m minus 7 is equal to 3 है तो m is equal to क्या हो जाएगा m is equal to 10 हो जाएगा अब m is equal to 10 हमें पता चल गया कि हमें m की value क्या निकालनी है हमें m की value 10 निकालनी है अब करना क्या है ये सब m की values दी हुई है सिर्फ solution करना है m की place पर 5 रखेंगे m की place पर 5 minus 7 रखेंगे तो क्या बचेगा 2 तो यहाँ पर हम 2 लिख देंगे ऐसे ही करेंगे न और किसका आएगा 2? minus का आएगा यहाँ पर m की place पर 6 रखेंगे minus 7 करेंगे तो minus 1 answer आएगा ठीक है यहाँ पर 0 आएगा answer नो आएगा क्योंकि m की value 7 और 7 is equal to 0 हो जाता है अब m की value 8 minus 7 is equal to 1 m की value 9 minus 7 is equal to 2 m की value 10 minus 7 is equal to 3 m की value 11 minus 8 7 नहीं दिया हुआ है 8, 9, 10, 11 m की value 11 minus 7 is equal to कितना बचेगा 4 उसी तरीके से sequence में चलते जाएगे 1, 2, 3, 4, 5, and 6 आप लोगों का भी यही answer आ रहा है है ना सभी लोगों का answer आ रहा है अगर answer यहीं आ रहा है तो exact answer आ रहा है तो m की value अब बताईए m is equal to 10 कहां पर है जल्दी से बताईए m की value क्या निकाली थी हमने 10 निकाली थी और m की value 10 कब आ रही है बताईए जल्दी से m की value कब आ रही है 10 m is equal to 10 रखने पर यहीं m की value अगर हम 10 रखते हैं और उसमें से minus 7 करते हैं तो हमें क्या मिलता है 3 मिलता है ठीक है यह और यह दोनों same आ गए ठीक है मिल गया ना same तो क्या answer हुआ m minus 7 is equal to 10 it means m is equal to 10 रखने पर m is equal to 10 रखने पर क्या answer मिलता है 3 answer मिलता है ठीक है तो लिखेंगे क्या लिखेंगे जल्दी से बताईए by inspection we may conclude that m is equal to 10 is the solution किसके लिए solution है solution of the above equation yeah m is equal to हमने पहले ही निकाल लिया था मैं इतना लंबा चोड़ा निकालने की जरुवत नहीं होती है बट हमको यहाँ पर पूरी table दी हुई है तो वो table भी तो हमें solve करके दिखानी है और table कैसे solve करेंगे हो तो हम लोगों को return में ही solve करके दिखानी होगी इस तरीके से एक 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 step by step करेंगे है न तो जहाँ पर हमें m is equal to 10 मिल जाएगा और 10 की m की value फिर 3 मिल जाएगी वो ही हमारा answer हो जाएगा ठीक है समझ में आया आप सभी लोगों को है ना आज का session पसंद आया आज का session बहुत interesting था I hope आप सब लोगों को समझ में आया होगा एक बार practice जरूर करेंगे और session अगर पसंद आया है तो like, share और comment जरूर करेंगे ठीक है तो कल फिर मिलेंगे हम इसी time पर चले, चले, बाइ-बाइ